नमस्कार दोस्तों, आज करेंगे विशुद्ध विशुद्ध राजनीतिक चर्चा। राजनीतिक बायतु की राजनीति, विशेषकर मैंने विषय भी रखा है नरेंद्र मोदी के 15 लाख, बायतु की राजनीति, ये मोर्चों की राजनीति, ये युवाओं की नई आशाओं की राजनीति। आज बा, बायतु में एक कार्यक्रम था, अपने राजस्थान पत्रिका का कोई लाइव सेशन था। मैं भी वैसे ही देखने जाता हूँ, युवाओं से मेरा थोड़ा सा लगाव है तो मैं गया देखने। तब मेरे को कुछ चीज़ें जो निकल के आई है, मैंने सोचा आपके साथ शेयर कर लूँ। सबसे बड़ी चीज़ तो ये निकल के आई कि हमारे 15 लाख रुपए नहीं दिए। वैसे ही मैं 15 लाख का चर्चा मैं काफ़ी दिनों से सुन सुन रहा हूँ। मतलब लोकसभा के अंदर भी जब नरेंद्र मोदी भाषण दे रहा था, लगभग वो 2 घंटे नरेंद्र मोदी जी भाषण दिया था, वो शायद बजट सत्र का भाषण था। उसके बीच के अंदर बार बार पीछे आवाजें गूंज रही थी कान में, हमारे को टीवी पे भी सुनाई दे रही थी, 15 लाख का क्या हुआ, 15 लाख का क्या हुआ। तो अब 15 लाख की बात करेंगे, जरूर करेंगे, बात करनी भी जरूरी है। कोई नेता वादा करके कैसे मुकर सकता है। प्लीज आप रिक्वेस्ट ना भेजें, मैं लाइव नहीं ले सकता, क्योंकि मेरे क्या है कि युवा आते हैं सुनते नहीं है। यहाँ पे मैं कम से कम आपसे सही बात तो कर पाता हूँ मेरे दिल की। तो मैं ये कहना चाहता हूँ, हुआ ऐसे कि आपको एक मेरे गांव के छोटे से चुटकुले से शुरू करता हूँ, आपको चीज़ें समझ में आएगी कि मेरे गांव में एक व्यक्ति है, मैं नाम नहीं लूंगा, किसी को क्यों बदनाम करना, मेरा रिलेटिव है, नज़दीकी रिलेटिव है। वो क्या है कि थोड़ा सा अर्ध विकसित है, पागल है थोड़ा सा। तो पागल है लेकिन वो मतलब पूरा पागल, वैसे तो सभी के अंदर थोड़ा थोड़ा पागल, वो थोड़ा सा ज़्यादा पागल है, लेकिन बातें बड़ी अच्छी करता है। वो गांव की होटल पर बैठकर बातें कर रहा था, बाहर से एक उंडू का, हमारे गांव पड़ोसी गांव का कोई मेहमान वहां आके बैठता है, वो उसकी बातें सुनता है, वो तो अनजान, उसको नहीं पता ये पागल है, सही है, फलाना है। वो भारतीय जनता पार्टी भ्रष्टाचारी सरकार, इसका मैं पूरा जवाब दूंगा आपको, थोड़ा धैर्य तो रखिए, अभी 10-15 मिनट ही तो 10-15 मिनट में बोलूंगा, आप सब सबका जवाब दूंगा। राजनीतिक बात है, आप बिल्कुल कह सकते हैं। और एक बात और, गरिमामय तरीके से आप लिखना, मैं गरिमामय तरीके से जवाब दूंगा। और अगर आप गरिमामय तरीके से बाहर निकलेंगे तो मेरे पास एक ही इलाज है, डिलीट करके ब्लॉक कर दूंगा मैं। चलो, तो फिर क्या हुआ कि उस व्यक्ति के आके बात चर्चा शुरू करता है वो व्यक्ति, तब वो बातें सुनता है, वो जो हमारा मेहमान आता है गांव के अंदर वो सुनता है, सुनते सुनते उसकी आदत है, कहता है आपने लाख रुपए की बात की। थोड़ी देर और हुई कि आपने लाख रुपए की बात की। ऐसे करके जब उसकी बस आती है तब वो रवाना होने शुरू होता है। जब रवाना होने शुरू होता है तो हमारे गांव का जो बंदा था ना, जिसको मैं पागल बोल रहा हूँ, उसका हाथ पकड़ लेता है, कहाँ जा रहे हो भाई साहब? कि साहब मेरे बस निकल रही। अरे बस ऐसी तैसी, पहले रुपए दे। उसने कहा भाई कौन से रुपए? कि तूने अभी कहा ना कि लाख रुपए की बात की।
अरे उसने कहा अजीब पागल इंसान है भाई, लाख रुपए की बात की, इसका मतलब अब मुझे रुपए देने पड़ेंगे। हाँ देने पड़ेंगे, चाय के तेरे जो अभी लगे हैं दस पंद्रह रुपए जी बीस रुपए काट ले, मेरे लाख रुपए ला। हैरान हो जाएंगे आप, आपको भी अजीब लग रहा होगा। मैं वहीं पे खड़ा था, मैं गया, भाई क्या वो मेरा रिलेटिव है जो पागल है, उसको मैंने समझाया मैं दूंगा तेरे पैसे, कैसे थोड़ी होता है। इसने बोला पैसे इससे लूंगा मैं। ये पागलपन हिंदुस्तान के अंदर चल रहा है। नरेंद्र मोदी का वो भाषण एक बार आप निकाल के पढ़ लेना। नरेंद्र मोदी ने ये नहीं कहा था मैं 15 लाख रुपए आपको दूंगा। नरेंद्र मोदी ने कहा था कि इतना धन हमारा बाहर पड़ा है। खैर छोड़ो उस चीज को। ये स्थिति आई क्योंकि लोग फ्री के 15 लाख रुपए मांग रहे हैं। इस पर मैं चर्चा करूंगा और मैं बीच में एक ऐसे व्यक्ति की भी चर्चा करूंगा जिसकी महागाथा सुन के आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। आप यकीन, आपने इस देश में पैदा होके कोई एहसान कर दिया है भाई? आपने कर क्या दिया ऐसा इस देश के लिए जो आपको 15 लाख रुपए फ्री में चाहिए? आपने इस देश के लिए ऐसा क्या कर दिया? आप, मैं समझता हूं अगर आपने अपने देश के लिए यह भी कर दिया होता कि आप पढ़ लिख कर अच्छे अफसर बन जाते तो भी आपने देश के लिए कुछ योगदान दिया होता। लेकिन आपने टैक्स के सिवाय, आपने डायरेक्ट या इनडायरेक्ट टैक्स के सिवाय देश के अंदर आपका क्या योगदान है? किस लिए 15 लाख रुपए मांग रहे हो? अब मैं बताता हूं, बटुकेश्वर दत्त 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस के अंदर एक असेंबली बम विस्फोट के अंदर 4 लोग आरोपी थे, और भी थे 4 लोग, सबसे मेन भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और बटुकेश्वर दत्त। फिर मैं उस नामों की राजनीति पर भी आऊंगा। तो बटुकेश्वर दत्त ने क्या किया कि बटुकेश्वर दत्त को फांसी नहीं हुई और राजगुरु, भगत सिंह और सुखदेव को फांसी की सजा सुना दी गई। बटुकेश्वर दत्त को फांसी से भी बदतर सजा मिली, उसको 15 साल के लिए काले पानी की सजा दे दी सेलुलर जेल के अंदर। आप यकीन नहीं करेंगे कि वो व्यक्ति छह बाई चार बाई दो की कोठड़ी के अंदर 15 साल गुजारता है, खाने की तरह तेल पीसता है इस देश की आजादी के लिए। फिर भारत आजाद हो जाता है, उसको वहां से छुड़ा के लाया जाता है और वो बटुकेश्वर दत्त आजादी के बाद में देश से कुछ नहीं मांगता है। सिगरेट की फैक्ट्री के अंदर एक एजेंट के तौर पे पटना की गलियों में खाक छान रहा होता है। और ये जो, मैं नाम भी नहीं लेना चाहता, ये जो झूठे स्वतंत्रता सेनानी थे ना, वो लोग सत्ता के शिखर पे बैठे थे। बटुकेश्वर दत्त जैसे हजारों क्रांतिकारी जिन्होंने अपने शरीर के ऊपर आग जला के इस देश को आजाद कराया, वो व्यक्ति पटना की सड़कों पर धूल फांक रहा होता है। फिर होता है चमल, 15 साल वो इसी हालत में रहता है। 16वें साल में उसको जब वो 16 साल का, मतलब चौसठ के लगभग उसको पटना के किसी अस्पताल में एक चमनलाल आजाद करके एक व्यक्ति था, वो पहचान देता है और वो सुबह एक लेख लिखता है कि इस देश में देशभक्त पैदा होने गुनाह हो गया। अगर आज इस बटुकेश्वर दत्त के साथ ऐसा हुआ है, ऐसे महान क्रांतिकारी जो इलाज के अभाव में अस्पताल में एड़ियां रगड़ रहा है, तब वो खलबली मच जाती है। खलबली मचती है तो उस टाइम के तात्कालीन गृह मंत्री गुलजारी लाल नंदा, जो पंजाब में पंजाब में एक मुख्यमंत्री थे रामकिशन जी, उनको कहते हैं कि भाई कोई मदद करो। जब एक हजार रुपए का चेक तत्कालीन मुख्यमंत्री के बी सहाय उसको भेजा जाता है बिहार सरकार को, और बिहार सरकार सरकार की उदासीनता की वजह से बैकुंठनाथ शुक्ला एक क्रांतिकारी दम तोड़ चुका होता है। और फिर जब उसको दिल्ली में लाया जाता है बटुकेश्वर दत्त को, एम्स में उसको बेड नहीं मिलता है, और जब बेड मिल जाता है और उसका इलाज चल रहा होता है, तब उससे रामकृष्ण जी पंजाब का मुख्यमंत्री जाता है मिलने के लिए और कहता है कि बटुकेश्वर दत्त जी, दत्त बाबू, हम आपके लिए क्या कर सकते हैं, आप बोलिए, आपकी क्या इच्छा है अंतिम, हम आपकी हर इच्छा पूरी करने की कोशिश करेंगे। दत्त बाबू बोलिए। आप क्या सोच रहे होंगे, दत्त बाबू ने क्या मांगा होगा? पंद्रह लाख रुपए मांगे होंगे कि साहब मैं पंद्रह साल इस देश के लिए जेल में रहा तो मेरे को पंद्रह लाख तो दे ही दो। आप यही सोच रहे होंगे ना। उसने पंद्रह लाख रुपए नहीं मांगे, उसने भीगी आंखें और फीकी मुस्कुरान के साथ रामकिशन से कहा, मुझे कुछ नहीं चाहिए, ये मेरा देश अमर रहना चाहिए, मेरी लाश है ना, इसका अंतिम संस्कार भगत सिंह और सुखदेव जो हुसैनी वाला पंजाब के अंदर जहां पे उनका दाह संस्कार किया, वहां पे मेरा दाह संस्कार कर देना, मुझे कुछ नहीं चाहिए। ऐसे महान क्रांतिकारियों के देश में जब कोई कहता है कि मुझे फ्री में पंद्रह लाख रुपए चाहिए, तब दर्द होता है, यार आप लोगों को हो क्या गया है? ये हमारा जो 900 साल की गुलामी के अंदर हमारे बुजुर्गों ने कभी भी जिल्लत की जिंदगी नहीं जी। आपको याद दिला दूं, मेरे दादाजी, आप सभी के दादाजी ने भी यही शब्द कहा होगा, मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि पिछले जब गेहूं मिलते थे ना, जब सरकारी सहायता के, तो सभी बुजुर्गों ने, आपके परिवार में भी आपने सुना होगा कि धर्मादो मत लो, मेहनत की कमाओ और मेहनत की खाओ। ऐसी स्थिति थी उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, और इस भयानक स्थिति में पहुंचाया किसने इस देश को?
कि आज का युवा 15 लाख रुपए मांग रहा है। किस बात के भाई? ऐसा क्या देश पे एहसान कर दिया आपने जो आपको फ्री में 15 लाख रुपए चाहिए? पहली बात तो नरेंद्र मोदी ने ऐसा कोई वादा किया नहीं। दूसरी बात, अगर कोई नेता आपको ये वादा भी कर देता है तो मुझे कोई ये बताएगा कि किस बात के 15 लाख रुपए? भाई आपने पढ़ लिख के कौन सा डॉक्टर बन गए हो? आप इंजीनियर बन गए हो? आपने इस देश की अर्थव्यवस्था में कोई सहायता दी? आपने दिया क्या इस देश को जो आप देश से ये चीजें मांग रहे हो? अरे कम से कम इस देश के ऊपर हजारों लोगों ने जान नौछावर करके भूल गए। हमारे कवि ने कहा, नारियों के जेवर को नर के किलेवर को सुभाष जैसे तेवर को क्या मिला? नारियों के जेवर को नर के किलेवर को सुभाष जैसे तेवर को क्या मिला? जवानी सूली पर झूली थी जवानी की काली कहानी, बलिदानी दुर्गा के देवर को क्या मिला? अपने ही बेटे शरणार्थी हुए या कश्मीर की क्यारियों में केसर को क्या मिला? अरे जिन्ना को मिला था पाक और नेहरू को हिंद। अरे कोई मुझे ये तो बतलाए कि आजाद चंद्रशेखर को क्या मिला? क्या मिला इन देशभक्तों को? क्यों क्यों ए भाई, ये जो व्यक्ति गरिमामय तरीके से अगर आप कमेंट नहीं करेंगे तो मैं आपको ब्लॉक कर दूंगा। इसके सिवाय मेरे पास आप लोगों के कोई वो नहीं है। बकवास लग रही तो सुन क्यों रहा है मेरे भाई? लाइव का सिस्टम है, निकल यहां से। जिसको मेरे जो मेरे मित्र हैं सुन रहे हैं उनको सुना रहा हूं मैं, इसमें क्या राजनीति की बात है। तो इस देश के अंदर आप नरेंद्र मोदी से हर वादे का हर वादे का हिसाब मांग रहे हैं। तो भाई वादा तो गांधी जी ने भी किया था कि मैं मर जाऊंगा लेकिन इस देश के टुकड़े नहीं होने दूंगा। एक सत्यवादी अहिंसा का पुजारा कांग्रेस, जिसका सबसे ज्यादा नाम लेती है, उस व्यक्ति ने वादा किया था कि इस देश के टुकड़े मेरी लाश में होंगे। फिर जान दी थी गांधी जी ने, देश तो टूट गया। इसी कांग्रेस की सबसे ज्यादा पॉपुलर लीडर, जिसको आप बहुत ज्यादा मानते हैं कांग्रेस वाले, इंदिरा गांधी जी, उन्होंने वादा किया था गरीबी हटाओ, हटा दी। आपने तो सारे वादे पूरे कर दिए। अरे मेरे भाई, मेरे घर की आग अगर कोई बुझा नहीं पाया तो मैं उसे तो कतई मेरे सर पे नहीं बिठाऊंगा जिसने मेरे घर में आग लगाई थी। इस देश को इस अभी कुछ और भी चर्चा थी वहां पे कि कांग्रेस ने साठ साल में कुछ नहीं किया। अरे कांग्रेस ने साठ साल में क्या नहीं किया? कांग्रेस ने आपकी गैरत तोड़ दी, कांग्रेस ने आपका स्वाभिमान तोड़ दिया। आज आप दो रुपए किलो गेहूं के ऊपर वोट देते हैं, आज आप पंद्रह लाख रुपए मांग रहे हैं। बहुत कुछ कांग्रेस ने दिया इस देश के युवाओं को, हद कर दी। और उस पर भी उस पर भी राहुल गांधी के जलवे साहब, हद हो गई। हास्य में दो चीजें जरूर कहूंगा मैं। और कांग्रेस ने एक काम और किया, वो भी मैं आपको बताऊंगा। कांग्रेस ने यह किया कि नजरिया बदल दो, हालात मत बदलो, इन लोगों का नजरिया बदल दो। आपको याद होगा यहां से कुछ लोग सड़क मांगने गए थे, कांग्रेस ने क्या दिया? कांग्रेस ने कहा डाकू आ रहा भाई साहब, मारा तो हड़कों पड़ी जो डाकू आ गया। वो लोग वापस आए, उनका नजरिया बदल दिया। तब मैं कह रहा हूं, तब मैं आपको बता रहा हूं कि कपिल शर्मा का कैरियर कोई पप्पू जी चौपट कर रहे हैं। हास्य हुआ हद से ज्यादा लोग हंस हंस कर मर रहे हैं। कपिल शर्मा नहीं चल रहे हैं ना, मैं हास्य में, कपिल शर्मा का कैरियर कोई पप्पू जी चौपट कर रहे हैं। हास्य हुआ हद से ज्यादा लोग हंस हंस कर मर रहे हैं। और घोड़ों की हरी घास की मांग पर लगवा दिए हरे चश्मे, अब घोड़े सूखी घास को भी हरी समझ के चल रहे हैं। ये कांग्रेस ने किया।
के दियो केड़ो आको है वो नहीं आको
प्लीज अब बंद बंद कर दो, बंद कर दो प्लीज, बंद तो करो। एक मिनट भाई साहब, सॉरी, माफी चाहता हूं। हाँ, तो ये दिया, ये दिया कि आपका नजरिया बदल दिया उन लोगों ने। और अभी कोई एक और भी मुद्दा था वहां पे जब लाइव चला, क्या हुआ आज के सारे इस बायतू की राजनीति का मैं बताऊं कि ये लोग विकास की बात को शोर में दबाना चाहते हैं। उन्होंने बोलने नहीं दिया किसी को। जिंदाबाद जिंदाबाद, मेरे भाई जिंदाबाद से क्या होता है? आप कुछ करके दिखाते, आपने कुछ किया होता तो आज ये नौबत नहीं आती। नाम बदल दिए साहब, बिल्कुल बदल दिए, नाम तो बदल दिए, अटल सेवा केंद्र का नाम बदल दिया, राजीव गांधी। क्यों भाई, इस देश पर सिर्फ राजीव गांधी, इंदिरा गांधी और गांधी जी का ही हक है, और किसी शहीद का किसी किसी का नाम नहीं आने दोगे आप? यह आपने साठ साल तक किया, साठ साल तक देश के साथ आपने यही किया, सिर्फ गांधी और गांधी और गांधी कील की तरह हमारे दिमाग में ठोका। हम गांधी की निष्ठा को नमन करते हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि हम शहीद भगत सिंह की शहादत को नमन नहीं करते हैं, हम बटुकेश्वर दत्त जैसे महान क्रांतिकारी को नमन नहीं करते हैं। इसका मतलब यह कतई नहीं कि लाला लाजपत राय को लाठियों से पीट पीट कर मार दिया जाता है, उसको हम याद भी नहीं करें। उनके नाम से कोई रोड सड़क नहीं बननी चाहिए। मैं धन्यवाद देता हूं नरेंद्र मोदी जी को जिन्होंने ये नाम बदलने का काम किया। बदलना बहुत जरूरी था, नाम बदलना बहुत जरूरी था, क्योंकि इस देश के दिमाग में एक ही चीज बार बार आप ठोकते जा रहे हो कि भाई एक ही परिवार, एक ही, क्योंकि उसी से आपको वोट मिलते हैं। बाकी मुझे प्रॉब्लम क्या थी कि आप गांधी होके इस देश को बरगला रहे हो। और इतिहास की बात तो मैं बार बार इसलिए, इतिहास पे तो तुम तुम्हारा सारा पंगा ही इतिहास पे है और कोई बात नहीं है। और बायतू के विकास, आज जो भी बात आज बायतू के अंदर हुई, अग्रेसिव युवा लोगों, वोट आपके मर्जी आए जिसको दो, लेकिन आप काम को नकार नहीं सकते, कार्य को नकारा नहीं जा सकता। तेरह हजार रुपये प्रति वर्ष खाते में आते हैं। कांग्रेसियों का जवाब सुनना, पहले भी आते थे, अरे पहले लघु सीमांत को चार हजार रुपये मिलते थे, उसमें भी सोसाइटी के लोग, राजीव गांधी खुद ने कहा था कि हम सौ रुपये भेजते हैं, उसमें से पंद्रह पैसे ही पहुंचते हैं, क्योंकि खातों का कोई सिस्टम नहीं था, तो वो रुपया बीच में लोग खा जाते थे। तीन हजार रुपये किसी गांव में चार पांच लोगों को मिलते थे। तो अब मैंने कहा भाई तेरह हजार मिलते, अरे के साहब महंगाई के साथ रेटें तो बढ़ी जाती है। अच्छा पांच साल में इतनी बढ़ गई कि चालीस हजार का आवास आज डेढ़ लाख में नरेंद्र मोदी बना के दे रहा है। इतनी रेटें बढ़ गई कि तीन गुना रेट हो गई। और चालीस पचास हजार में भी सत्तर हजार का जो इंदिरा आवास था उसमें से भी दस बीस हजार रुपए बीच में खा जाते थे, गरीब को सिर्फ चालीस पैंतालीस हजार रुपए मिलते थे। और डेढ़ लाख तो आप कार्यकर्ताओं को डेढ़ लाख के ये भवन दे दे के पांच साल परोट लेते थे कि भाई तेरे को भवन दूंगा। मोदी जी ने वो सिस्टम बदल के रख दिया। आज प्रत्येक गरीब के घर में डेढ़ डेढ़ लाख का भवन बन रहा है। कैसे नकारोगे तुम? वोट चाहे मत दो, तपस्या तो रावण की भी फैल नहीं हुई थी मेरे भाई। जब रावण जैसा दुष्टी व्यक्ति भी तपस्या करने बैठा ना, तो उस तपस्या का उसको फल मिला, वरदान मिला। तो ये तो नरेंद्र मोदी है जो इस देश के लिए सच्ची तपस्या कर रहा है। इसके, इसकी तपस्या को आप विफल नहीं कर सकते, कतई नहीं कर सकते। और राहुल जी तो कतई नहीं कर सकते, क्योंकि इतनी करोगे मजाक तो जनता को विश्वास नहीं होगा। इतनी करोगे मजाक तो जनता को विश्वास नहीं होगा, और ऐसी बातों से जनता को विश्वास नहीं होगा। और आप बार बार विषय बदल कर परीक्षा में बिठाते रहो, लाख कर लो कोशिश, पर ये पप्पू पास नहीं होगा, ये पप्पू पास नहीं होगा। मैं पप्पू बार बार कह रहा हूं, मैं ऐसे शब्दों का यूज नहीं लेता, लेकिन अब तो लोकसभा में उन्होंने खुद ने कहा कि मैं पप्पू हूं। एक तरफ है वर्ल्ड का तीसरा सबसे बड़ा नेता और एक तरफ है राहुल गांधी जी। कैसे स्वीकार करें उस नेतृत्व को? और बायतू के विकास को आपने जिस आवाज में आज दबाने का प्रयास किया ना, मैं उन युवाओं के चेहरों पर मैंने देखा, हद कर दी आपने। ऐसा नहीं करना चाहिए था मेरे भाई। आप अपनी बात रखो, अच्छी बात है, लेकिन काम को तो काम कहना पड़ेगा। चार रेलवे अंडरपास बन गए बायतू के अंदर, तो उसको कैसे नकारोगे? बायतू के अंदर एक कॉलेज बोला था, दो कॉलेज बन गई, कैसे नकारोगे? दो सौ इकसठ किलोमीटर इस। और प्रधानमंत्री सड़क योजना की मैं आपको बता दूं कि प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने ये सड़कें बनाई, उसके बाद इन्होंने इस पर एक कंकर तक नहीं डाला। वो लोग कह रहे हैं कि साहब कुछ नहीं हुआ। जब उनसे कहा जाता है कि नरेंद्र मोदी जी ने कह दिया कि कांग्रेस ने साठ साल में कुछ नहीं किया, आप भी तो कह रहे हो कि पांच साल में बायतून में कुछ नहीं हुआ, अब बिल्कुल कुछ हुआ ही नहीं, तो ये उनतीस सौ करोड़ रुपए कहां खर्च हो गए? आपके प्रत्येक गांव में स्कूल बारहवीं कैसे हो गई? एक सौ बत्तीस केवी का जीएसएस कैसे बन गया कन्नौज के अंदर?
तो इतने कामों के बावजूद मारवाड़ी में कहन कि खान खुपर नहीं भोंगणो। तो सबसे बड़ी चीज मैं आप सभी से मेरी मार्मिक अपील है, वोट आप अब मैं मेरी अपील से तो आप क्यों देंगे, लेकिन इस सच्चाई को मद्देनजर रखो, ऐसे दबाओ मत। आज अगर आप विकास की बात को ऐसे दबाओगे तो कल आने वाला नेता कोई भी व्यक्ति विकास की बात नहीं करेगा, क्योंकि बायतु के लोग विकास का बात सुनना ही नहीं चाहते। जब बायतु का लोग विकास की बात या बायतु क्या कहीं के भी लोग नहीं सुनेंगे तो नेता भी क्यों करेंगे। तो आज के जो लाइव फंक्शन के अंदर आपने हंगामा किया ना, किसी को बोलने नहीं दिया। और कांग्रेस के जो युवा नेता ने चार बातें कही थी ना, मैं तो हैरान रह गया साहब, मुद्दे गौण कर दिए साहब कि जिन बातों पर बढ़ना था आगे वो सारी बातें गौण हुई। पुत्र पुत्र मोह में त्याग हथियार सारी व्यवस्था द्रोण हुई। वो बंदा नाम क्यों बदल दिए जी, आपने ये क्यों कर दिया जी, आपने वादा पूरा क्यों नहीं किया जी। अरे भाई साहब, वादे तो इंदिरा गांधी जी ने खूब किए थे, राजीव गांधी जी ने खूब किए थे, वो तो सारे पूरे हो गए, उन्होंने तो एक एक वादा पूरा कर दिया। अरे सत, सत्य अहिंसा का पुजारी महात्मा गांधी वो अपना वादा पूरा नहीं कर पाए कि मेरी लाश पे होगा विभाजन इस देश का। हो गया देश का विभाजन, लाशें तो गिरी नहीं। वो पार्टी के लोग, बाकी आप किसी भी पार्टी में खड़े हैं मुझे उतनी पीड़ा नहीं होती भाई, क्योंकि हो सकता है कि कई बार माँ तो भमीज जी साहब इनमें कहीं को नहीं, लेकिन कांग्रेस में कोई व्यक्ति खड़ा है ना तो मेरे को दर्द होता है कि इस देश को लूटने वाली पार्टी के पक्ष में अभी भी लोग खड़े हैं। हद कर दी। यहाँ पे भाषण दे रहे थे संकल्प रैली में, हम पैंतीस सौ रुपये का भत्ता देंगे, हम आपके डोडे शुरू कर देंगे। और अपने भी लोग गजब के साथ ताली बजा रहे थे, कोई उठ के खड़ा होके ये नहीं पूछा कि रो भत्ता क्यों देंगे भाई, हमको भत्ता क्यों दे रहे हो, नौकरी दे दो, रोजगार दे दो। भत्ता देके हमें क्यों बिकर बार बार भिखारी बनने का प्रयास प्रयास किया जा रहा है, बार बार लानत क्यों भेजी जा रही है हमारे ऊपर, ये बार बार हमें एहसास क्यों दिलाया जा रहा है कि आप निकम्मे हो। या इस देश का युवा निकम्मा नहीं है, भ्रमित हो सकता है लेकिन निकम्मा नहीं है। सत्पुरुषार्थी इनके माता पिताओं ने कड़ी तपस्या से सोडा खा परानी जिंदगी काटी, पर उन्होंने भीख नहीं मांगी। आपको बुजुर्गों की वो बातें मेरे को याद आती है तो मेरा कलेजा गर्व से चौड़ा हो जाता है कि मेरे दादा ने मुझे कहा था, धर्मा तो लाणन जय भाई, कमाई जी कोई नहीं, टूटो है तू। ऐसे शब्द मेरे दादा ने मुझे कहे और ये शब्द आपके दादाओं ने भी आपको कहे होंगे। लेकिन आज वो दो रुपए किलो वाला गेहूं लाने जाने वाला व्यक्ति शर्म नहीं करता है, उसको शर्म नहीं आती है। पूछ लेना गांव में कि भाई कहां जा रहे हो, कि मैं गेहूं लेना हूं रे, मोटरसाइकिल माते गाड़ी की मो चढ़ूड़ो, बहुत अच्छे साधन संपन्न परिवार का बंदा, आर्थिक सहायता वाले दो रुपये क्यों लेने जा रहा है? और मैं ये आपको नहीं कह रहा हूं, मैं भी ले आता हूं भाई, मैं मैं कोई महात्मा नहीं हूं, मैं भी आपकी तरह युवा हूं। मेरे मैं मेरे घर में भी यही आता है, वो कोई वो बात आप छोड़ो कि भाई मैं कोई महात्मा हूं। ये हालत किसने पैदा की? ये शर्म हमारे अंदर किसने मारी? ये शर्म मारी कांग्रेस ने। इनको आठवीं तक फेल मत करो, फिर बेचारे मजदूर बन जाएंगे, जिंदगी भर हमको वोट देंगे और मौज करेंगे। और कैलाश जी चौधरी के बारे में मैं बता दूं, पिछली बार अड़तीस हजार से वोट हारने के बावजूद वो व्यक्ति पांच साल तक क्षेत्र में रहा था। मैं भी कांग्रेसी था, मैं कब क्यों भाजपा हो गया? मैं कांग्रेस से भाजपा में विलय होने का महत्वपूर्ण कारण कि मैंने माननीय विधायक साहब में जो कैलाश जी चौधरी हारने के बावजूद मेरे को एक बार गांव में मिले थे, मैंने कहा साहब मेरे स्कूल में मास्टर नहीं है। तो कैलाश जी ने कहा था भाई मैं तो कोई शासन में हूं नहीं, मैं तो अड़तीस हजार से हारा हुआ व्यक्ति हूं, मैं तेरी इतनी मदद कर सकता हूं कि आप हड़ताल कीजिए, मैं आपके साथ कंधा से कंधा मिला के खड़ा रहूंगा। गवर्नमेंट को झुकाने के लिए विपक्ष की भूमिका में हारा हुआ व्यक्ति ये कह रहा है। और आप आप कहां थे? मैं नाम नहीं लेना चाहता, आप कहां थे? हम किसी की नाकामियों पर अपनी कामयाबी की बुनियाद नहीं रखना चाहते, इसलिए हम आपकी नाकामियां। और ये जो कुछ युवा ये भी लिख रहे हैं ना किसी की बुराई के बारे में, तो मैं आपको बता दूं, आप किसी को कितना भी बुरा साबित कर दो, आप अपनी अच्छाई साबित करो कि आपकी पार्टी में क्या रोड मैप लेके आए हैं, इस इस क्या क्या रोड मैप पे आप चल रहे हो। मैं आपको एक और चीज बताता हूं, किसान किसान किसान, मैं भी किसान का बेटा हूं, लेकिन एक मुझे बात बताइए कि ये सारी व्यवस्था पागल है जो ये चार वर्ण चला रखे हैं, अभी भी चल रहे हैं, जैसे बन शूद्र वैश्य वगैरह ये जो चलते हैं, ये सेना है हमारे अंदर, न्यायपालिका है, विधायिका है, सेठ लोग हैं, उद्योगपति है, मजदूर वर्ग है, अमीर वर्ग है। गरीब की बात करना बहुत अच्छी बात है साहब, उनके हक के लिए लड़ना चाहिए, लेकिन जो व्यक्ति ईमानदारी से अमीर हो गया उसका क्या गुनाह भाई? अमीर होना गुनाह हो गया भाई, उसकी कोई बात नहीं करेगा। टाटा और बिरला की भी जरूरत है इस देश को। टाटा और बिरला ने लाखों नौकरियां युवाओं को दे रखी है, तो उनके लिए भी रोड मैप चाहिए। गरीब और किसान की बात करना बहुत अच्छी बात है, ये सबसे पिछड़ा वर्ग है, लेकिन उनको भी नहीं भूला जा सकता। उन लोगों की वजह से आज अगर किसान को भी कुछ चीजों की जरूरत पड़ती है तो उनकी भी जरूरत पड़ती है, तो उनको भी हमें साथ में लेके एक बेहतरीन रोड मैप के साथ आप मैदान में आइए। ये फ्री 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 क्या फ्री है भाई? इस दुनिया में सांस तक फ्री नहीं मिलती। आप सुबह खाना नहीं खाओगे तो सांस नहीं आएगी। इस दुनिया में कुछ भी नहीं है फ्री मेरे भाई, लेकिन हिंदुस्तान में हर कोई मुंह उठाए चला आता है, free WhatsApp free, Facebook free, कुछ भी फ्री नहीं है। आप खुद भी जानते हो, डाटा के पैसे कटते हैं, लेकिन फ्री बोल दो फिर बावड़े हो जाते हैं हम।
फ्री हमको क्यों चाहिए मेरे भाई फ्री? एक बार मेहनत से कमाई हुई रोटी का आनंद दूसरा होता है, पानी के अंदर अमृत होता है, लेकिन वो अमृत का एहसास आप तभी कर सकते हैं जब आप तपती धूप में कहीं से बहुत प्यासे लौट दौड़ते हुए पहुंचो और आप पानी की एक घूंट लेते हैं तो उसमें अमृत का एहसास होता है। तो इस एहसास के लिए प्रकृति के बनाए नियमों पे फ्री में कुछ भी नहीं है मेरे भाई। यहाँ पर प्रत्येक चीज की कीमत है। आपको इधर से सरकार फ्री में देगी, उधर से आपको निकाल लेगी। आपको अभी कर्ज माफी सरकार पे दबाव बनाओगे, वो कर्ज माफी कर देगी। हाँ, ये थोड़ी देर के लिए आपको आनंद आ सकता है, लेकिन ये परमानेंट किसानों का हल नहीं है। किसानों को आधुनिक शिक्षा पद्धति चाहिए, किसानों को टाइम समय पर लाइट चाहिए, लेकिन वो बात करने के बजाय आप कहते हैं लाइट फ्री, हम साहब ये फ्री कर देंगे, ये फ्री कर देंगे, और फ्री में हम वोट दे देते। क्या लगे है? बहुत कुछ लगता है शासन व्यवस्था के लिए। और मैंने आज सारी चीजें राजनीतिक दृष्टि पे कही है। किसी भी सूरत में अगर आज हमने मोदी जी और भाजपा के इस विकास के नाम पे वोट नहीं दिए तो मुझे नहीं लगता कि आने वाली कोई भी पार्टी इस तरह के प्रयास करेगी। कैलाश जी चौधरी की गाड़ी तीन लाख किलोमीटर चली है ये गाड़ी, तो ये कोई लॉन्ग ड्राइव पे तो निकले नहीं थे, गाड़ी लेके चलो। कितने होते हैं किलोमीटर? तीन लाख। अगर ये सीधे चले होते तो तुरंत धरती थोड़ा हाथ चक्कर काटना जाता। इतना किसी व्यक्ति ने प्रयास किया और उस व्यक्ति का आप ये बोल के कुछ नहीं किया, ये बोल के उसका मनोबल तोड़ रहे हैं किसी नेता का। बहुत आहत होते हैं। मैंने कई बार उनके चेहरे पे ये देखा, यार मैंने गुनाह क्या कर दिया, ऐसा मैंने क्या कमी कर दी इन लोगों में जो ये लोग मेरे से इस तरीके से। कुछ लोग, सब लोग नहीं है साहब, जनता साथ में है, इसमें कोई दोहराय नहीं, जनता बेवकूफ नहीं है। मैं बेवकूफ हो सकता हूं, कोई एक आध और बड़ा बेवकूफ हो सके, लेकिन सारी जनता कभी बेवकूफ नहीं होती है। तो ये जो साइलेंट मोड में जो वोट है ना, वो लोग तहे दिल से दुआएं देते हैं। और मैंने कई बार लोगों को देखा है कि हमारी बच्चियों की स्कूल के लिए, हमारे गांव के अस्पताल के लिए, हमारे बनी इन रोडों के लिए, भामाशाह के लिए, किसान के लिए क्या चाहिए और इससे ज्यादा। सारे काम कभी किसी के पूरे नहीं हुए और आगे भी नहीं होंगे। ये लगातार प्रयास रहते हैं। इस सरकार के किए हुए कामों को मत नकारिए। वोट तो आप जनता जिस तरह की रुख होगा वो दे देगी। इसी के साथ आज थोड़ा लाइव लंबा हो गया, राजनीतिक मुद्दे हैं, लाइव लंबा हो ही जाता है और जिंदाबाद तो चलती रहती है साहब। पर मैं आप सभी तीन सौ लोगों से एक निवेदन हाथ जोड़ के कि खूब जिंदाबाद कर ली, एक बार भारत माता का जयकारा लगा दे। उसी के बाद में मैं इस राष्ट्र से मेरा प्रेम है ना, मोदी जी आए उसके बाद तो बहुत ज्यादा बढ़ गया है कि इस देश से बढ़कर कुछ नहीं है। इसीलिए इसी के साथ भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद। दोस्तों, कुछ मेरे कहने से किसी को बुरा लगा हो तो माफ करना, मैं भी आपके बीच में एक छोटा सा रेत का कण हूं, इससे ज्यादा मेरे कुछ नहीं है। विचार तो मैं रोज रखता ही हूं। धन्यवाद, धन्यवाद मित्रों।